Turn down for what?
मेरे प्यारे बच्चे, आज मैं आपको Noun पढ़ाने जा रहा हूँ। Noun क्या है? Noun is the name of person, place, thing और noun is a naming word. किसी भी चीज़ को हम Noun कहते हैं। आप दुनिया में जितनी भी चीज़ देखते हैं वो Noun आते हैं, या जिस चीज़ को आप छूते हैं या जिस चीज़ को खाते हैं या जिस चीज़ को लिखते हैं वो Noun है। जैसे धोनी, धोनी क्या है? एक क्रिकेटर है और धोनी को क्रिकेटर के रूप में जानते हैं, इसलिए धोनी एक Noun है। पटना, पटना क्या है? एक सिटी है और बिहार की राजधानी है। पटना भी एक Noun है। जगह का हो गया, जैसे Patna, Delhi, Calcutta, Nepal, India, Bihar, Chennai, Tamil Nadu. Boy, boy एक Noun है। जैसे रमेश is a boy, तो रमेश is a boy, तो बॉय क्या है? एक Noun हो गया। तो इसी तरह से Noun को अब हम पढ़ लिया तो आप समझ गया कि दुनिया की हर चीज़ एक Noun है। आपके सामने pen, camera, board, book, pen, duster, ये सभी Noun हैं। आप जितने भी चीज़ को देख रहे हैं वो सभी Noun है। अब आइए आगे, Kinds of Noun पांच प्रकार के होते हैं। नंबर एक, proper noun. Proper noun denotes a particular person, place और thing. Means particular means special, कोई खास चीज़, व्यक्ति, स्थान के नाम को हम प्रॉपर Noun कहते हैं। प्रॉपर Noun का पहला लेटर वो कैपिटल से शुरू होता है। जैसे इंडिया, इंडिया एक कंट्री है तो ये प्रॉपर Noun हो गया। पाकिस्तान, चाइना, अमेरिका, इंग्लैंड, ये सब क्या है? कंट्री है और सभी प्रॉपर Noun में आते हैं। फिर देखिए Virat Kohli, Virat Kohli is a cricketer, तो बहुत से क्रिकेटर हैं। विराट कोहली क्या प्रॉपर Noun है। M S Dhoni, Hardik Pandya, Mohammed Shami and other जितने हैं, अजहरुद्दीन, ये सब क्रिकेटर हैं और ये प्रॉपर Noun है। प्रॉपर Noun है क्योंकि विराट कोहली एक कोई खास व्यक्ति को बता रहे हैं। विराट कोहली का नाम लेने से कि हिंदुस्तान का एक क्रिकेटर है और इसीलिए विराट कोहली ये प्रॉपर Noun है। प्रॉपर Noun है। जियो, स्मार्ट, एयरटेल, एयरटेल ये सब सिम है। तो जियो सिम कोई स्पेशल नाम बता रहे हैं, ये सिम है। तो कंट्री हो गया इंडिया, ये प्रॉपर Noun हो गया। विराट कोहली ये प्रॉपर Noun है। जियो सिम ये प्रॉपर Noun है। प्रॉपर Noun आप समझ में आ गया। प्रॉपर Noun. अब उसके Noun पढ़ते हैं common noun. Common noun denotes a general person, place और थिंग, जिससे एक पूरे जाति का बोध होता है एक व्यक्ति नाम लेने से। जैसे country, India is a country, तो इंडिया कंट्री है, Nepal is a country, China is a country, तो बहुत से देश है। लेकिन एक देश में होता है कि उसकी अपनी सरकार होती है, अपनी भूभाग होती है, अपनी आबादी होती है, अपनी संप्रभुता होती है, तभी उसको एक अपनी फ्लैग होती है और अपनी एक भाषा होती है और एक अपना लैंग्वेज होता है, तभी एक देश होगा। जैसे इंडिया के पास सब कुछ है, इंडिया is country, तो India is a India is a country, तो कंट्री क्या है? Common Noun है। अब cricketer, Virat Kohli is a cricketer, Dhoni is a cricketer, तो क्रिकेटर नाम लेने से कि जो क्रिकेट खेलना जानता है, Virat Kohli is a cricketer, M S Dhoni is a cricketer, Hardik Pandya is a cricketer, तो क्रिकेटर नाम लेने से बहुत से नाम आ जाते, उससे पूरी जाति का बोध होता है। जैसे शहीद अफरीदी एंड स्मिथ, ये सब क्रिकेटर हैं। सिम, तो सिम तो बहुत तरह के होते हैं यार, उससे सिम का बोध होता है। जैसे Airtel SIM, Jio SIM, Voda SIM, तो सिम से पूरे सिम का बोध होता है। दुनिया में बहुत से सिम हैं, लेकिन हमारे हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं, जियो करते हैं, एयरटेल करते हैं, वोडा करते हैं, क्योंकि इंडिया में ये अवेलेबल है। तो अब समझ में आ गया Common Noun और प्रॉपर Noun. जैसे इंडिया is a country, तो इंडिया हो गया प्रॉपर Noun, कंट्री हो गया Common Noun. अब यहाँ पर क्लियर हो गया। दूसरा, Virat Kohli is a cricketer, तो विराट कोहली एक प्रॉपर Noun है, क्रिकेटर Common Noun है। और Jio is a good SIM, तो जियो प्रॉपर Noun है, सिम Common Noun है। अब ये दोनों में क्लियर। अब तीसरा पर आते हैं Collective noun. Collective noun denotes a group of person, place और थिंग। जैसे team of example ji ji a team of players, तो टीम ऑफ प्लेयर्स एक टीम के, क्रिकेटर के, क्रिकेट के, फुटबॉल के, हॉकी के, एक टीम ग्यारह के होते हैं, इसीलिए पूरी जाति का, पूरे समूह का बोध होता है, पूरे समूह का बोध होता है। A bunch of keys, a bunch of keys, a shoal of fish, a batch of students, a battalion of soldiers, और इस तरह से एक सेट ऑफ क्वेश्चंस। तो ये Collective Noun है। Collective Noun है तो team of players has come, a bunch of keys is lying on the table, the army has come, तो ये सब Collective Noun है। Collective Noun के साथ हमेशा सिंगुलर ही वर्ब का प्रयोग करते हैं, क्योंकि ये Collective Noun सिंगुलर ही नंबर में आते हैं। नंबर दूसरा material noun. Material noun denotes quantity, quantity of substance. इसका हुआ द्रव्य को बतलाता है। जिस चीज को आप नाप सकते हैं, तौल सकते हैं, वो क्वांटिटी में आ गया। गोल्ड, Rice, milk. तो अब राइस एक क्वांटिटी है जिसको आप नाप के, अब मिल्क ये लिक्विड है, मिल्क हो गया, कर्ड हो गया, घी हो गया, बटर हो गया, ये सब लिक्विड है जो दूध से बनता है, ये सब Material Noun है। और इसके साथ सिंगुलर ही वर्ब का इस्तेमाल होता है। Gold is costly. Abstract noun denotes quality, feeling, action और स्टेट। क्वालिटी में beauty, wisdom, honesty, virtue, equality हुआ। Feeling, anger makes man mad, love is a powerful feelings, love, hate, hate is worse than love. Action, action success, success depends on labour and struggle, तो success is a abstract noun. Childhood, child common noun है, उससे बना चाइल्डहुड। बॉय Common Noun है, उससे बन गया क्या? बॉयहुड। गर्ल Common Noun है, उससे बन गया girlhood. Woman, womanhood. Friend is a common noun, friendship is a abstract noun. Guardian is a common noun और guardianship is a abstract an abstract noun. Captain, captain is a common noun, captainship is a abstract noun. तो Abstract Niun के साथ भी हम सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करते हैं। Beauty is a gift in marriage. Success depends on labour and struggle. Childhood is a golden period of life. आज तक यही होगा। मैं कल पढ़ाऊंगा बच्चों कि common errors in the use of noun. ये बहुत से कंपटीशन पूछे जाते हैं और इस पर बहुत से सवाल आधारित रहते हैं, जैसे Air Force में, नेवी में, एसएससी में, बैंक में और Upsc एग्जाम में। आप अगर देखिएगा तो एरर का मतलब, कॉमन एरर का मतलब होता है कि Noun में जो गलती पैदा हो, पहले Noun को डिटेल से जान लें, उसके बाद मैं प्रोनाउन पर पढ़ाऊंगा, फिर एडजेक्टिव पढ़ाऊंगा, फिर वर्ब पढ़ाऊंगा, कंजक्शन पढ़ाऊंगा, प्रीपोजिशन पढ़ाऊंगा, वॉइस पढ़ाऊंगा, नरेशन पढ़ाऊंगा, नरेशन पढ़ाऊंगा, सिंटैक्स पढ़ाऊंगा, आपको नॉन फाइनाइट पढ़ाऊंगा। बहुत से एरर होते हैं और स्टूडेंट आज जो है कंफ्यूज करते हैं, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम देते हैं, उनको एरर पर समझ में नहीं आता है क्या होता है। आप अगर आपका बेस अच्छा है तभी आप एरर को पकड़ लीजिएगा, तभी आप एग्जामिनेशन में सफलता पाएंगे। बहुत से प्रयास करते हैं लेकिन उनको अच्छी किताब, अच्छी मटेरियल नहीं मिल पाती है, इसीलिए एग्जामिनेशन में वो कंफ्यूज हो जाते हैं और सफलता नहीं मिलती है। जो विद्यार्थी जमकर पढ़ते हैं, डीप स्टडी रखते हैं, आपको ग्रामर का, वर्ड पावर का, वही सफलता मिलता है। और मैं चाहता हूँ I shall teach you the you common error in the use of noun.